आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Maha Adhyayan में। वीडियो को लाइक करें और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से कर दें। आज हम करने जा रहे हैं हमारी आठवीं क्लास की हमारे अतीत से व्यापार से साम्राज्य तक का पार्ट, जो कि है हमारा एसएसटी का, और आज हमारी वर्कशीट का नंबर है बारह और आज की तारीख है छः नवंबर। आपको याद ही है हम पढ़ रहे थे ईस्ट इंडिया कंपनी के बारे में कि कैसे वो विशेष अधिकारों के साथ भारत तक पहुंचती है। अब इसी बारे में हम आगे पढ़ते हैं कि किस तरीके से वो व्यापार करने आई थी और अब युद्ध करने लग जाती है। औरंगजेब से उसने कुछ विशेष अधिकार हासिल किए थे कि हम बिना टैक्स दिए जो है यहाँ पर व्यापार करेंगे, लेकिन जब औरंगजेब की मृत्यु हो गई तो मुगल साम्राज्य हो गया कमजोर। अब जो है जो रियासतें अलग अलग थीं, जो छोटे छोटे राज्य बन गए, वो अपनी अपनी राज्यों की क्षमता और ताकत को बढ़ाने लगे। जो बंगाल का नवाब था वो भी चाहता था कि मेरे पास अच्छा खासा टैक्स आए जिससे मैं अपने राज्य को चला सकूं, इसलिए उसने कंपनी को मना कर दिया कि ये जो छूटें तुम्हें मिली थी औरंगजेब से, अब वो मैं तुम्हें नहीं दूंगा। तुम्हें यहाँ पर अगर व्यापार करना है तो उसके बदले में नजराना भी देना, उस जो कर है वो भी देना होगा, नजराने भी देने होंगे। नजराने मतलब गिफ्ट्स होते हैं, ये भी एक तरीके का टैक्स ही होता है, वो भी देने होंगे। साथ में आप अपने अलग से सिक्के नहीं बनाएंगे, जो सिक्के हमारे यहाँ इस्तेमाल होते हैं आपको भी वही करने होंगे, और साथ में आप किलेबंदी भी नहीं करेंगे, क्योंकि कंपनी ने चारों तरफ से एक बस्ती बना के किलेबंदी कर ली थी, हमने पिछली बार ही पढ़ा था। बंगाल के नवाब की इन सब बातों की वजह से अब धीरे धीरे टकराव बढ़ने लगा कंपनी के बीच और बंगाल के नवाब के बीच। यहाँ तक कि 1756 में आते आते अलीवर्दी खां जो वहाँ का शासक था उसकी हो गई मृत्यु। कहाँ का शासक? बंगाल का जो शासक था अलीवर्दी खां। और उसके बाद जो नया शासक बना उसका नाम था सिराजुद्दौला। सिराजुद्दौला जैसे ही शासक बना तो कंपनी को उससे काफी डर लगा। क्यों? क्योंकि वह एक शक्तिशाली और बहुत ही स्पष्ट व्यक्ति था और उसके नियम, कायदे, कानून और उसकी वीरता के बारे में कंपनी जानती थी। तो कंपनी उनकी जगह एक ऐसा नवाब चाहती थी जो कठपुतली हो, यानी जो कंपनी के हिसाब से शासन चलाए। लेकिन सिराजुद्दीन ऐसा नहीं था जो कंपनी के हिसाब से शासन चलाता। सिराजुद्दीन ने भी कह दिया कि कंपनी जो है वो बंगाल के जो भी राजनीतिक मामले हैं उनमें टांग ना अड़ाए, लेकिन कंपनी ने उसकी बात नहीं मानी। और साथ में सिराजुद्दौला ने कहा कि टैक्स भी अदा करो, कंपनी ने टैक्स भी अदा नहीं किया, यानी टैक्स भी नहीं दिया। जब कंपनी उसकी कोई बात नहीं मान रही थी तो हुआ ये कि नवाब ने कासिम बाजार में जो स्थित थी फैक्ट्री अंग्रेजों की, हमने बात की थी ना अंग्रेजों ने अपनी फैक्ट्री बना रखी थी, उस वो कासिम बाजार नाम की जगह पर थी। सिराजुद्दौला ने उस पर आक्रमण कर दिया और आक्रमण करके उसे जीत लिया और उस पर कब्जा कर लिया। और उस फैक्ट्री को जीतने के बाद वो कोलकाता में जो फैक्ट्री थी या कोलकाता में जो उन्होंने किला बनाया था, अंग्रेजों ने जो किला बनाया था, ये उस किले पर कब्जा करने के लिए चल पड़ा। कौन चल पड़ा?
सिराजुद्दौला। अब कंपनी ने क्या किया, अपना एक सेनापति जिसका नाम था रॉबर्ट क्लाइव, उसको भेजा युद्ध करने के लिए सिराजुद्दौला के साथ। रॉबर्ट क्लाइव के पास नौ सेना भी थी। नौ सेना का मतलब जो जल में लड़ती है, जो जल वाली सेना होती है, जिसे हम कहते हैं नेवी आर्मी, जो आपने देखी होगी टीवी में कई बार कि वाइट ड्रेसेस होती हैं और वो शिप पर रहती हैं, पानी के शिप में। तो नौ सेना भी थी उसके पास। तो अब दोनों के बीच युद्ध हुआ और हुआ ये कि दोनों के बीच जो युद्ध हुआ उस जगह का नाम था प्लासी, इसीलिए हम इस युद्ध इस, इस युद्ध को प्लासी का युद्ध बोलते हैं। उस जगह का नाम प्लासी इसलिए पड़ा हुआ था क्योंकि वहां पे पलाश नाम के फूल पाए जाते थे और पलाश फूल के कारण ही उस जगह को प्लासी कहा जाता था और प्लासी जगह के नाम के कारण आज हम उसे प्लासी के युद्ध के नाम से जानते हैं। इस युद्ध में सिराजुद्दौला जो है वो हार गया और क्लाइव जीत गया। सिराजुद्दौला क्यों हार गया, जबकि वो एक वीर व्यक्ति था और अपनी जनता के हित के बारे में सोचता, वो इसलिए हार गया क्योंकि जो उसका एक सेनापति था मीर जाफर, उसे सेना लेकर पीछे की तरफ से अंग्रेजों पर आक्रमण करना था और उसने क्या किया, उसने अंग्रेजों पर आक्रमण करने की जगह अंग्रेजों के साथ वह मिल गया। अंग्रेजों के साथ जब वह मिल गया तो सिराजुद्दौला दोनों तरफ से सेनाओं से घिर गया और इस तरीके से सिराजुद्दौला की हार हुई और उसको मार दिया गया। तो इस युद्ध में सिराजुद्दौला मारा गया। उसके बाद मीर जाफर को नया नवाब बना दिया गया, लेकिन मीर जाफर भी जो है कंपनी को अच्छा नहीं लगा और मीर जाफर को हटाकर फिर उन्होंने मीर कासिम को नवाब बना दिया। अब मीर कासिम जो है वो भी टैक्स मांगने लगा, कंपनी को वो भी अच्छा नहीं लगा, कंपनी उससे भी असंतुष्ट हो गई और फिर उन्होंने मीर कासिम को 1764 में बक्सर का युद्ध हुआ, उसमें उसको हटा दिया, हरा दिया। मीर कासिम को हटाने के बाद उन्होंने दोबारा से मीर जाफर को नवाब बना दिया। तो दो युद्ध हुए, एक हुआ सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी का युद्ध और सत्रह सौ चौसठ में बक्सर का युद्ध, और दोनों अंग्रेजों के साथ हुए, सत्तावन वाला सिराजुद्दौला के साथ और चौसठ वाला मीर कासिम के साथ, और दोनों ही बार नवाब बनाया गया किसे, मीर जाफर को। तो चलो फिर आगे बढ़ जाते हैं। अंग्रेजों ने युद्ध में, हाँ ये तो हमने पढ़ ही लिया है। फिर उसके बाद सत्रह सौ पैंसठ में मुगल बादशाह ने कंपनी को ही बंगाल की दीवानी दे दी। अब तक तो वो वहां पर तीन गांव की दीवानी ले चुके थे, लेकिन अब उन्होंने पूरे बंगाल की दीवानी ले ली। किससे ले ली? बादशाह से, जो नया मुगल बादशाह बना था। और क्योंकि औरंगजेब के बाद सारे मुगल बादशाह कमजोर किस्म के थे, यानी कमजोर मतलब कि उनके नियम कानून वो बहुत बड़े बहुत अच्छे वाले राजा नहीं थे। तो अब बंगाल की दीवानी, पूरे बंगाल की दीवानी, यानी वहां से टैक्स वसूल करने का अधिकार, भू राजस्व वसूल करने का अधिकार कंपनी को मिल गया। तो ये थी आज की अच्छी थी वर्कशीट। चलो देखते हैं हमने क्या सीखा। प्लासी का नाम किस तरह पड़ा? पलाश के फूलों के आधार पर पड़ा। बंगाल के नवाब और ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच किन बातों पर विवाद था? भाई बंगाल का नवाब ने कहा कि आप हमें टैक्स देंगे, नजराना देंगे, आप इसके साथ साथ व्यापार के बदले में आपको यहाँ पर सिक्के ढालने की अनुमति नहीं होगी, किलाबंदी नहीं करेंगे। इन सभी चीज़ों के कारण कंपनी और बंगाल के बीच जो है वो टकराव बढ़ा और अंततः प्लासी का युद्ध भी हुआ। सिराजुद्दौला की हार का मुख्य कारण था उसका सेनापति मीर जाफ़र जो अंग्रेज़ों से मिल गया। दीवानी से आप क्या समझते हैं इसका उत्तर बताने से पहले मैं आपसे कहना चाहती हूँ छोटी सी बात, बाय डियर स्टूडेंट्स प्लीज़ एक छोटा सा क्लिक आपको करना है। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आपकी वीडियो के नीचे आ रहा एक रेड कलर का निशान जिस पर लिखा है सब्सक्राइब, प्लीज़ उसे क्लिक कर दीजिए ताकि उसका कलर चेंज हो जाए और चैनल हो जाए सब्सक्राइब। आपके लिए ऐसी अच्छी अच्छी वीडियोस बनाने के लिए हमें बहुत सारी एनर्जी चाहिए, वो तब मिलती है हमें जब आप चैनल को सब्सक्राइब करते हैं। और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, चैनल को और वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें क्योंकि ज्ञान बांटने से बढ़ता है। तो दीवानी क्या है? दीवानी है भू राजस्व यानी कि टैक्स वसूल करने का अधिकार। तो फिर मिलते हैं ऐसी अच्छी सी प्यारी सी छोटी सी मोटी सी वर्कशीट के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, खुश रहें, नमस्कार और thank you यानी कि धन्यवाद।